आज आप लोग के साथ chicken curry की रेसिपी शेयर करने जा रहे हैं, जिसे बनाना बहुत ही आसान होने वाला है। जो इसे पहली बार बना रहा हो वो भी इसे बना सकता है। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे बॉयलर chicken लिया है, जिसे खाली हमने लेग पीस लिए। तो देखिए सबसे पहले हम इसे मैरिनेट कर रहे हैं। तो सबसे पहले हमने इसमें ऐड कर दिया धनिया पाउडर और साथ में ऐड कर रहे हैं जीरा पाउडर और साथ में इसके ऐड कर देंगे हम थोड़ा सा हल्दी पाउडर। इन सब मसालों को ऐड करने का एक तरीका होता है और क्यों ऐड करते हैं मैं आपको ये भी बताता हूँ। साथ में हम ऐड कर रहे हैं लाल मिर्च पाउडर। इन्हें अच्छे से मिला देंगे और फ्रीजर में 30 मिनट तक रख देंगे। अब इसे हम मैरिनेट क्यों कर रहे हैं, ताकि जो chicken में एक स्मेल होती है वो ना आए और इसे हम खाने में हमें बहुत मज़ा आए। तो इसे इसे मैरिनेट करना बहुत ज़रूरी है। तो आप भी ऐसा एक बार ट्राई करें, आपको अच्छा लगेगा। और जो हम लोग ग्रेवी के लिए आइटम यूज़ करने वाले हैं, तो सबसे पहले हमने यहाँ पर लिया है जो हमारा अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट है, जिसे हमने कूट लिया है। साथ में दो टमाटर लिए हैं और ये 300 ग्राम ऑनियन प्याज लिया है, जो हमारी ग्रेवी आइटम के लिए चाहिए। साथ में हम आपको खड़े मसाले बता देते हैं। ये है जीरा, धनिया, लौंग, इलायची, साथ में ये पत्थर फूल, ये है काली मिर्च, लाल मिर्च, ये तेज पत्ता और साथ में यह है दालचीनी की स्टिक। तो ये हमारे खड़े मसाले हैं जो हम यूज़ करने वाले हैं। साथ ही साथ आपको जो हम सूखे मसाले यूज़ करने वाले हैं इसके अंदर वो भी बता देते हैं। हमने दो चम्मच धनिया पाउडर लिया है और उसकी हाफ क्वांटिटी में, हाफ मात्रा में आपको जीरा पाउडर लेना है। ये आपको मात्रा हमेशा याद रखनी है हर रेसिपी में। साथ में हम ले रहे हैं लाल मिर्च, तीखेपन के लिए हमने हरी मिर्च भी यूज़ की है। साथ में है गरम मसाला, chicken masala हम लास्ट में यूज़ करेंगे। साथ में है ये है हल्दी आधा चम्मच और आधा चम्मच के करीब कश्मीरी लाल मिर्च रंगत के लिए। तो हम ऐड करें सबसे पहले ऑयल। ऑयल में कंजूसी ना करें ताकि आपकी करी जो है अच्छी बनेगी। साथ में हमने इसमें ऐड कर दिया है हमारे जो खड़े मसाले थे मैंने आपको दिखाए थे पहले, उसे आपको ऐड कर देना है और आपको जो फ्लेम है वो लो रखनी है। इसके साथ हम ऐड कर दे रहे हैं हमारी ऑनियन प्याज को। प्याज को भुनना है थोड़ा सा आपको ब्राउन होने तक। देखिए हल्की ब्राउन होने के बाद हम इसमें ऐड कर रहे हैं हमारा अदरक, लहसुन और जो हरी मिर्च का पेस्ट था उसे ऐड कर रहे हैं। इस टाइम पे आपको बात ध्यान रखनी है, आपको हमेशा इसे चलाते रहना है समय समय पर ताकि ये तली पे ये चपके ना। अब इसके साथ हम ऐड कर रहे हैं हमारे टमाटर। टमाटर की क्वांटिटी आप चाहे तो ऐड करें, चाहे इसे स्किप कर दें। कुछ लोग इस टमाटर को ऐड करना पसंद नहीं करते, लेकिन आपको ग्रेवी अच्छी बनानी है तो आपको टमाटर का यूज़ ज़रूर करना चाहिए। और इसके साथ हम ऐड कर रहे हैं नमक, ताकि जो हमारा टमाटर है वो अच्छे से गल जाए और हमारी ग्रेवी बहुत ही बढ़िया बने। अब इसे दस मिनट तक अच्छे से धीमे आंच पर इसे अच्छे से भून लें मसाले को। उसके बाद हम chicken ऐड करेंगे। तो देखिए मसाला भुन जाने के बाद इसमें हम एक एक करके अपना chicken ऐड कर रहे हैं। तो आप chicken जब भी लें तो chicken आपका साफ़ सुथरा हो और फ्रेश हो। तो आपकी जो आपकी जो भी आइटम बना रहे हो, चाहे करी बना रहे हो या कोई दूसरी आइटम, तो आपकी जो आइटम है बहुत ही अच्छी बनेगी। अब इसे बार बार आप चलाते रहें और आपकी जो फ्लेम है वो हाई टू मीडियम रखें ताकि अच्छे से भुने और अपना जो वाटर होता है, पानी होता है chicken के अंदर, वो रिलीज़ करें। आप जानते हैं कि बॉयलर chicken में पानी बहुत होता है, तो इसे अच्छे से पंद्रह मिनट तक भुने, बार बार चलाएं ताकि जो तली में इसे चपके ना। देखिए हमारा जो ऑयल है वो सतह पर आ चुका है, मतलब जो हमारे मसालों के साथ, हमारी ग्रेवी के साथ chicken भी अच्छे से भुन रहा है। देखिए तो अब हम इसमें ग्रेवी बनाने के लिए इसमें आपको हमेशा गर्म पानी का यूज़ करना है। उससे पहले हम ऐड कर देते हैं हमारे मसाले जो मैंने आपको पहले बताए थे। देखिए पहले मसाले ऐड कर दें और दो से तीन मिनट तक इसे भी साथ में भून दें। उसके बाद जो हमारा गर्म पानी होगा उसको ऐड करेंगे ताकि जो मसाले का फ्लेवर हमारे chicken में अच्छे से फैल जाए। और उसके बाद हमको पानी को ऐड करना है। तो इसे अच्छे से चला लेते हैं और इसे मिला लेते हैं। देखिए मसाले भी अच्छे से भून चुके हैं और जो कलर आया है ग्रेवी का बहुत ही बढ़िया आया है। हमने कश्मीरी लाल मिर्च यूज़ किया था इसलिए इसकी रंगत बहुत ही बढ़िया आई है। अब इसमें आपको पानी ऐड करना है। आपको जितनी ग्रेवी रखनी है उसके हिसाब से आप पानी ऐड करें। और आपको एक बात ध्यान रखनी है, आपको जो पानी ऐड कर रहे हैं वो गर्म पानी को ऐड करें ताकि आपको जो करी का फ्लेवर है वो बना रहे। अब इसे अच्छे चला देते हैं और अभी इसे पंद्रह मिनट तक और होने देते हैं ताकि जो हमारा chicken है अच्छे से पक जाए। ऑलमोस्ट हमारा chicken हो चुका है। तो देखिए अब इसमें से हम ऐड कर रहे हैं chicken masala, जिसे हम दो तीन मिनट पहले ऐड करेंगे जब हम फ्लेम को ऑफ़ करने वाले होंगे। और इसे अच्छे से आप मिला दें ताकि जो इसका फ्लेवर है अच्छे से हमारी करी में आ जाए। और आपको अगर पसंद हो तो इसके अंदर हरा धनिया का भी यूज़ करें, जिसे आपको खाने में बहुत ही मज़ा आएगा। तो हम लोग हरा धनिया यूज़ कर रहे हैं। देखिए इसकी ग्रेवी कैसी बनी है। अब इसे हम टेस्ट करने वाले हैं। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को ऑन कर दें ताकि आपको ऐसी रेसिपी मिलती रहे। हमारी रेसिपी बहुत ही सिंपल और टेस्टी होने वाली है, तो हमारे साथ बने रहें। तब तक के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए आपका धन्यवाद।